Hello friends, welcome to our channel Do Practice. तो आज हम डिस्कस करेंगे Kvs Prt का सिलेबस और Kvs Prt का एग्ज़ाम पैटर्न, कैसा एग्ज़ाम पैटर्न आएगा, कितने क्वेश्चन आएंगे और क्या कुछ सिलेबस है पीआरटी का। तो सब कुछ कवर करने वाले हैं हम आज इस वीडियो में। तो इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको पीआरटी का जो एग्ज़ाम होगा kvs का, उसके बारे में पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके कि पैटर्न कैसा है, कितने क्वेश्चन आएंगे, कितना टाइम रहेगा और क्या कुछ एग्ज़ाम का सिलेबस है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहली बात कि जो ये है एग्ज़ाम आपका, वो रिटन टेस्ट रहेगा और उसका जो मार्क्स है वो 180 मार्क्स का क्वेश्चन, 180 मार्क्स का पेपर रहेगा। जैसे सी टेट का आता है हमारा 150 मार्क्स का, वैसे kvs का आएगा पीआरटी लेवल के लिए 180 मार्क्स का। और 180 जो मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे वो आपके क्वेश्चन रहेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, मतलब टोटली पेपर आपका ऑब्जेक्टिव बेस रहेगा, कोई सब्जेक्टिव पेपर नहीं है kvs का। तो पीआरटी के लिए आपका पेपर है ऑब्जेक्टिव बेस पेपर है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे। कितने क्वेश्चन आएंगे? 180 क्वेश्चन आएंगे, 180 क्वेश्चन आएंगे और 180 मार्क्स का ही पेपर रहेगा। मतलब कि हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। तो सिंपल सी बात है, 180 क्वेश्चन है और 180 नंबर का पेपर है। ड्यूरेशन क्या है इस पेपर की? 180 मिनट्स, मीन्स 3 आवर्स जो है आपके रहेंगे। तो 180 मिनट्स का पेपर है, 180 मिनट मिलेंगे आपको करने के लिए, 180 मार्क्स का पेपर है और 180 ही क्वेश्चन है। मतलब कि देखा जाए आपको एक क्वेश्चन करने के लिए एक मिनट मिला, एक मिनट मिलेगा और एक क्वेश्चन का आपको एक नंबर मिलेगा। तो ये हुआ फाइनल कि 180 नंबर का पेपर आएगा, 180 ही मिनट मिलेंगे आपको करने के लिए और पेपर आपका ऑब्जेक्टिव बेस रहेगा। आगे सेक्शन नेम है, फर्स्ट जो सेक्शन रहेगा वो आपका आएगा नेचर ऑफ क्वेश्चन, जिसमें पार्ट 1 आता है प्रोफिशिएंसी इन लैंग्वेज, मतलब उसमें आपके लैंग्वेज में कितनी, आप कैपेबल हैं, कितने एबल हैं, कितने आप प्रोफिशिएंट हैं उस चीज़ के लिए। तो उसके बाद जो आपका पार्ट 1 है वो 20 मार्क्स का रहेगा, जिसमें दस, दस क्वेश्चन तो आएंगे हमारे जनरल इंग्लिश के और 10 क्वेश्चन आएंगे हमारे जनरल हिंदी के। अभी हम बात कर रहे हैं सिर्फ एग्ज़ाम पैटर्न की, इसी के बाद हम डिस्कस करेंगे एग्ज़ाम का सिलेबस क्या रहेगा। तो 180 मार्क्स का पेपर है, 20 का तो हमारा हो गया लैंग्वेज के रिलेटेड। उसके बाद पार्ट बी आता है हमारा 20 नंबर का, उसमें आपके जनरल अवेयरनेस क्वेश्चन आएंगे और रीजनिंग और प्रोफिशिएंसी इन कंप्यूटर का भी जो आपका पार्ट इसमें रहेगा। इसमें आगे उन्होंने डिवाइड किया हुआ है, 10 क्वेश्चन आएंगे general awareness and current affair के, 5 क्वेश्चन आएंगे आपके रीजनिंग एबिलिटी के और 5 क्वेश्चन आएंगे आपके कंप्यूटर लिटरेसी के, मीन्स कंप्यूटर की भी आपको यहाँ पे नॉलेज चाहिए। तो अभी तक हमने डिस्कस किया है 40 मार्क्स का पेपर, 20 का तो है लैंग्वेज से रिलेट करता हुआ और 20 का है जीके, जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग और कंप्यूटर की नॉलेज। उसके बाद 40 का हो गया। उसके बाद आता है हमारा 60 मार्क्स का पेपर। 60 क्वेश्चन आपके जो हैं वो रहेंगे आपके प्रोस्पेक्टिव और ऑन एजुकेशन एंड लीडरशिप के ऊपर।
जिसमें पंद्रह क्वेश्चन आएंगे आपके अंडरस्टैंडिंग द लर्नर के ऊपर, पंद्रह क्वेश्चन आपके रहेंगे अंडरस्टैंडिंग टीचिंग लर्निंग के ऊपर, दस क्वेश्चन आपके रहेंगे क्रिएटिंग कंड्यूसिव लर्निंग इन्वायरमेंट के ऊपर, दस क्वेश्चन आपके रहेंगे स्कूल ऑर्गेनाइजेशन एंड लीडरशिप के ऊपर और दस क्वेश्चन आपके रहेंगे पर्सपेक्टिव इन एजुकेशन के ऊपर। तो ऐसे डिवाइड किए हुए हैं ये टोटल सिक्सटी मार्क्स और टोटल सिक्सटी क्वेश्चन। तो टोटल हमने यहाँ पर हंड्रेड जो है मार्क्स का पेपर डिस्कस कर लिया है कि ट्वेंटी में आपका लैंग्वेज से रिलेट करेगा, ट्वेंटी में आपका जो है जीके, करंट अफेयर और रीजनिंग आएगी और कंप्यूटर के पाँच क्वेश्चन आएंगे और सिक्सटी में आपका पर्सपेक्टिव और एजुकेशन एंड लीडरशिप रहेगा। बचे हुए अस्सी है वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक सिलेबस रहेगा, वो हम डिस्कस करते हैं डिटेल में। और जो प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी टेस्ट है वो आपका रहेगा सिक्सटी मार्क्स का, जिसमें तीस नंबर आपको मिलेंगे डेमो टीचिंग के, जहाँ पे डेमो होगा, और तीस नंबर आपको मिलेंगे इंटरव्यू के। मतलब कि इसके बाद भी आपके सिक्सटी मार्क्स का रहता है, उसमें आपका आता है इंटरव्यू का पार्ट, जिसमें तीस नंबर तो आपको इंटरव्यू के लिए जाएंगे, जैसा भी आपका इंटरव्यू रहेगा। और जो तीस नंबर है वो आपके डेमो टीचिंग के रहेंगे कि जो आपका टीचिंग का डेमो लिया जाएगा, जब इंटरव्यू होगा तो टीचिंग का डेमो लिया जाएगा, तो उसी के बेस पे आपकी जो है बनाई जाएगी ये लिस्ट। वेटेज कैसे रहेगी? वेटेज रहेगी रिटन टेस्ट और प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी की। डेमो टीचिंग और इंटरव्यू की अगर हम बात करें तो सेवेंटी जो है सेवेंटी परसेंट लिया जाएगा रिटन टेस्ट को, थर्टी परसेंट लिया जाएगा आपका प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी, मतलब कि इंटरव्यू और डेमो टीचिंग मिला के, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आपके आते हैं तो जो आपका सेवेंटी परसेंट रहेगा, सेवेंटी परसेंट आपका लिया जाएगा जो है रिटन टेस्ट का। फॉर एग्जांपल अगर आपके हैं आउट ऑफ वन एटी वन fifty marks आते हैं तो वन फिफ्टी का सेवेंटी परसेंट लिया जाएगा रिटन टेस्ट का, और जो भी आपका इंटरव्यू में डेमो टीचिंग मतलब सिक्सटी मार्क्स को मिला के, इंटरव्यू को मिला के प्लस डेमो टीचिंग को मिला के जो आपके मार्क्स आएंगे उसका थर्टी परसेंट लिया जाएगा। तो seventy percent of written test, thirty percent of professional competency test, total इस प्रकार से आपका इसके अकॉर्डिंग आपके जो मेरिट लिस्ट है वो बनाई जाएगी। तो दोनों भी आपका बेस करेगा, बट सेवेंटी परसेंट में ज़्यादा से ज़्यादा वेटेज यहाँ पे रिटन टेस्ट को दी गई है। तो सेवेंटी परसेंट वेटेज है रिटन टेस्ट को, थर्टी परसेंट वेटेज है इंटरव्यू और डेमो टीचिंग को। तो दोनों ही कंपलसरी हैं, दोनों ही इम्पोर्टेंट भी हैं, बट रिटन टेस्ट फर्स्ट आपको प्रेफर करना चाहिए कि आप उसकी प्रिपरेशन अच्छे से करें। आगे हम डिस्कस करते हैं इसका सिलेबस। सिलेबस क्या है? तो सिलेबस है syllabus of exam for direct recruitment of PRT। तो फर्स्ट हमने बात की थी कि जो बीस मार्क नंबर का पेपर आएगा आपका प्रोफिशिएंसी इन लैंग्वेज में, तो उसमें जनरल इंग्लिश आएगी और जनरल हिंदी आएगी। जनरल इंग्लिश में आपका आएगा reading comprehension part, word power, grammar and uses. तो ये आपको रीडिंग कंप्रीहेंशन सिंपल है, बट जो आपको थोड़ा सा यहाँ पे Practice चाहिए। अगर आप हर रोज़ एक आरसी भी सॉल्व करते हैं तो एट द फाइनल एग्जाम जब आप बैठेंगे तो आपको रीडिंग कंप्रहेंशन सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक इसमें वर्ड पावर है और एक ग्रामर एंड यूसेज। ये आपका रहेगा, ये आपका रहेगा जनरल इंग्लिश का पार्ट। जनरल हिंदी में आएगा पठन कौशल, शब्द सामर्थ्य, व्याकरण व प्रयुक्ति। मीन्स सेम ही इंग्लिश में सेम ही हिंदी में है, तो आपको ये चीज़ आनी चाहिए। पठन कौशल क्या, कैसे आप सॉल्व करेंगे और व्याकरण और प्रयुक्ति मतलब कैसे उसका प्रयुक्त कहाँ यूज़ होगा उसका प्रॉपर आपको पता होना चाहिए। ज़्यादा हाई लेवल नहीं आता बट इतना हो जर्नल आपको पता होना चाहिए, तो आप इनको पढ़ के जाएंगे। पार्ट बी में हमने देखा था जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग और proficiency in English in computer, तो उसमें आपका है ही जनरल अवेयरनेस आएगा, करंट अफेयर आएगा, एटलीस्ट आपको करंट अफेयर पता होना चाहिए, रीजनिंग एबिलिटी आएगी और कंप्यूटर लिटरेसी। हालांकि कंप्यूटर लिटरेसी के पांच ही क्वेश्चन आएंगे बट हर चीज़ ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे एक एक मार्क्स आपका मैटर करता है। पार्ट थर्ड में आपका आएगा perspective on education and leadership. तो फर्स्ट है अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, जिसमें आपको करना है कंसेप्ट ऑफ ग्रोथ, ग्रोथ का कंसेप्ट, मैच्योरिटी का कंसेप्ट, डेवलपमेंट का concept, principles and debates of development, जो हमारे प्रिंसिपल्स है डेवलपमेंट के, principle of continuity, principle of growth, तो सारे आपको प्रिंसिपल करने हैं, डेवलपमेंट टास्क करने हैं, चैलेंजेस करने हैं। उसके बाद डोमेन ऑफ डेवलपमेंट है, physical development, cognitive development, socio emotional development, moral development and deviation in development और इट्स इम्प्लीकेशन, मीन्स कहाँ कहाँ इम्प्लीके इम्प्लीके कहाँ कहाँ इम्प्लाई होता है। और उसके बाद है understanding adolescence needs, challenges and implication for designing institutional support. उसके बाद आपका आता है role of primary and secondary socialization agencies, ensuring home school continuity कैसे रहती है। तो ये सारा पार्ट आपका रहेगा अंडरस्टैंडिंग द लर्नर में। इसमें बी पार्ट आता है अंडरस्टैंडिंग टीचिंग लर्निंग, जिसमें आपका रहता है theoretical perspective on teaching, behaviourism, cognitivism, constructivism with special reference to their implication for. जो आपकी बिहेवियरिज्म की थ्योरी है, कॉग्निटिविज्म थ्योरी है जो जो जीन पियाजे दी थी। और उसके बाद है role of teacher, role of learner, nature of teacher student relationship, choice of teaching method, classroom environment, understanding of discipline, power etcetera, factor affecting learning and their implication, designing classroom instruction, planning student activities, creating learning spaces in school, planning organizing of teaching learning, concept of special syllabus and curriculum, overt and hidden curriculum, foundational literacy and numeracy, early childhood care and education, competency based education, experimental learning क्या चीज़ होती है, और इंस्ट्रक्शनल प्लान है, हमारे ईयर प्लान क्या है, कैसा है, बच्चों के लिए यूनिट प्लान क्या है, लेसन प्लान क्या होता है, इंस्ट्रक्शनल मटेरियल क्या क्या होता है, रिसोर्सेज क्या क्या होते हैं, ICT for teaching learning, assessment for learning, of learning and for learning and as learning, उसका meaning, purpose, consideration in planning, हर एक चीज़। Enhancing teaching learning process, classroom observation, feedback, reflections and dialogue as a means of constructivism teaching. उसके बाद आता है आपका क्रिएटिंग कंड्यूसिव लर्निंग इन्वायरमेंट, जिसमें आपका रहता है कंसेप्ट ऑफ डाइवर्सिटी क्या है, डाइवर्सिटी मतलब विविधता, disability and inclusion, implication of disability या सोशल कंस्ट्रक्ट कि कैसे आप इम्प्लाई करते हो डिसेबिलिटी को या सोशल कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्ट करके, टाइप ऑफ डिसेबिलिटी क्या क्या है, कैसे उनके आइडेंटिफिकेशन है, कैसे उनका इंटरवेंशन है, सब कुछ आ जाएगा इसके अंदर। उसके बाद आता है concept of school mental health, addressing the creative, preventing and promotive dimensions of mental health for all education and staff, all students and staff, provisioning for guidance and counseling, developing school and community as a learning resource, school organization and leadership. D part जो हमारा लास्ट पार्ट आता है, D and D. D part में आपका रहता है main leader as reflective practitioner, team builder, initiator, coach and mentor, कैसे काम करते हैं सब। Perspective on school leadership, instructional, distributed and transformative. Vision building कैसा है, गोल सेट कैसे करते हैं, creating a school development plan, using school processes and forms of for strengthening teaching learning annual calendar, time tabling, parent teacher form forum, school assembly, teachers development forum, using achievement data for improving teaching learning, school self assessment and improvement, creating partnership with the community, industry and other neighboring schools and higher educational institutions, institutes, forming learning communities. ये आपका रहता है डी पार्ट में। उसके बाद ई पार्ट है जो इम्पोर्टेंट भी है, प्लस आपका जो है काम भी करती है। ई पार्ट में आपका रहता है perspective in education, role of school in achieving aim of education, NEP कैसे काम करता है, एनईपी क्या है, national education policy, early childhood care and education क्या चीज़ है, फाउंडेशन ऑफ लर्निंग क्या है, फाउंडेशन लिटरेसी एंड न्यूमेरेसी क्या है, curriculum and pedagogy in schools क्या है, holistic integrated learning, equitable and inclusive education, learning for all, competency based learning and education, guiding principle for child rights, protecting and provisioning for rights of children to safe and secure school environment, rights of children to free and compulsory education act 2009, जिसमें कहा गया था कि जो है सर्व शिक्षा अभियान के अंदर कि फोर्टीन ईयर्स की एज तक सबको फ्री एजुकेशन मिले और कंपलसरी एजुकेशन मिले, ताकि उनको एटलीस्ट उनका जो बेस है वो क्लियर हो। तो फ्री और कंपलसरी एजुकेशन की यहाँ पे बात की गई थी एक्ट 2009 में। Historically Studying the national policy in education with special reference to school education, school curriculum principle क्या होते हैं, perspective, learning and knowledge, curriculum, curricular areas, school strategies, pedagogy and assessment, ये सब आपका पार्ट रहेगा जो फोर्टी मार्क्स का सिक्सटी मार्क्स का पेपर आने वाला था, वहाँ से रहेगा सब कुछ पार्ट। उसके बाद पार्ट फोर आता है आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक सिलेबस, उसके लिए मैं नेक्स्ट देखना पड़ेगा eighty marks. Subject specific syllabus जो आपका एटी मार्क्स का रहता है पेपर, वो हमारा है, उसका सिलेबस है subject specific syllabus include the concept of N C E R T and C B S E syllabus and text book class one to fifth, मतलब पांचों ही क्लासेस के बुक आ जाती है इसके अंदर एन सी ई आर टी और C B S E syllabus के अकॉर्डिंग। तो फाइनली हम देखते हैं जो इंग्लिश का सिलेबस क्या है। इंग्लिश का सिलेबस है यहाँ पे ग्रामर में है noun, pronoun, adjective, adverb, is am are, has have, tense form कहाँ यूज़ होती है, simple present and present continuous, simple past and past continuous, expressive future like will और will, will and be going to, article this that these those कहाँ यूज़ होते हैं, as determinants and empty subject, question words an और but, punctuation marks, full stop कहाँ यूज़ होगा, कॉमा, क्वेश्चन मार्क कहाँ यूज़ होगा, इन्वर्टेड कॉमाज कहाँ यूज़ होंगे, पोजेसिव एडजेक्टिव एंड प्रपोजिशन। ये आपका पार्ट रहता है इंग्लिश का, जो आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहता है। हिंदी में आपका आता है व्याकरण में संज्ञा, विशेषण, वचन की पहचान, व्यवहारिक प्रयोग, गणित के पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम के अनुरूप हिंदी में जो संख्याएं हैं, संयुक्ताक्षरों की पहचान, पर्याय और विलोम, सत्रानुकूल एंड वर्तम सर्वनाम और लिंग की पहचान, विशेषण का संज्ञा के साथ सुसंगत प्रयोग, वचन, वचन का प्रयोग कहाँ होगा, क्रिया क्या होती है, काल क्या होती है, सबके एक एक डेफिनेशन, कारक चिन्हों की पहचान कहाँ यूज़ होंगे, जो है विस्मयादिबोधक कहाँ यूज़ होगा जैसे कि, एंड शब्दों के संदर्भ में लिंग का प्रयोग कहाँ यूज़ होगा। मैथ में आपका रहेगा बेसिक पार्ट में geometric shapes, spatial understanding, solid around us, numbers, developing a sense of number s, numberness, counting and operations of number, addition, subtraction, multiplication, division, mental arithmetical fraction, numbers, money क्या होती है, measurement, length, weight, capacity, time data, handling pattern. ये आपका बेसिक सा पार्ट है जो क्लास एक से पाँच में आता है, मतलब क्लास वन टू फिफ्थ में आता है, और बेसिक ही मैथमेटिक्स है इसके अंदर। उसके बाद आपका आता है ईवीएस का part, family and friends, food, shelter, water, travel, things we can make and do. EVS का ऑलमोस्ट सेम है जो आपने सीटेट में किया था, वही सेम ईवीएस यहाँ है, तो कोई भी चेंज नहीं है। ईवीएस के लिए कुछ नहीं है आपको अलग से करना, बट इंग्लिश हिंदी में थोड़ी सी तैयारी करनी पड़ेगी। मैथ्स भी आपका बेसिक सा है और ये आपको एट्टी मार्क्स का पेपर रहेगा। बाकी जो है आपका हंड्रेड मार्क्स का वो हम डिस्कस कर चुके हैं, सिलेबस डिस्कस कर चुके हैं।
तो हमने डिस्कस कर लिया पूरा 180 मार्क्स का जो आपका पैटर्न क्या है, कैसे क्या क्वेश्चन आएंगे, कितना वेटेज किसको दिया जाएगा और कहाँ से कितना सिलेबस आने वाला है, इंग्लिश का, हिंदी का, मैथ का, एवीएस का, सीडीपी कितना पार्ट रहेगा और पेडागोगी कितना पार्ट रहेगा, English, Hindi, general English, general Hindi, computer, सब कुछ बेसिक बेसिक जितना भी सिलेबस था सब कुछ कवर अप कर चुके हैं। लास्ट में एक नोट लिखा वो भी रीड कर लेते हैं। इसमें सही वही सेम चीज़ लिखी हुई है कि इंटरव्यू के सिक्सटी मार्क्स का रहेंगे आपके, thirty four demo teaching, thirty four interview और वेटेज आपकी रहेगी सेवेंटी थर्टी, मीन्स सेवेंटी परसेंट आपका लिया जाएगा रिटन टेस्ट का और थर्टी परसेंट आपका लिया जाएगा इंटरव्यू का। उसके बेस पे फाइनल लिस्ट बनेगी, मेरिट लिस्ट, और उसी के बेस पे आपकी जो है फाइनल जॉब होगी। तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा फाइनली पैटर्न कैसे है, कैसा पेपर आएगा आपका, कितने मार्क्स का कितना पेपर रहेगा, सिलेबस क्या कुछ है। हालांकि इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, पर पीडीएफ से बेटर रहेगा कि मैं आपको इसकी पिक शेयर कर दूं जो एक सब्जेक्ट स्पेसिफिक सिलेबस की है और एक जो है आपकी पीआरटी का बाकी का जो पोर्शन है सिलेबस की पिक जो है प्रोवाइड कर दूं। वो आपको पिक मिलेगी टेलीग्राम ग्रुप पर। हमारा टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं, do practice के नेम से है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप उस लिंक पे जाके ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको प्रॉपर इसकी जो पिक देखने को मिलेगी पीआरटी की। और अगर आप चाहते हैं कि किसी और भी जो है लेवल के लिए सिलेबस आपको चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Do practice Telegram group पर आप मैसेज भी कर सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं, मेल आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन में गिवन है। तो हम आपको इसकी पिक प्रोवाइड कर देंगे। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिए, हम आपको उसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। और किसी और भी आपको लेवल पर चाहिए, पीजीटी के लिए, टीजीटी के लिए, पीजीटी किसी सब्जेक्ट स्पेसिफिक के लिए, तो हम आपको उसका जो है प्रोवाइड कर देंगे सिलेबस वीडियो बनाकर। तो आप कमेंट कर सकते हैं। Do practice Telegram group पर आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो यूज़फुल रही होगी और इस वीडियो के अकॉर्डिंग आप अपना सिलेबस के अकॉर्डिंग धीरे धीरे प्रिपरेशन कर सकते हैं। हालांकि मैक्स टू मैक्स आपके पास टू टू थ्री मंथ्स ही हैं प्रिपरेशन करने के लिए। तो अगर आप हर रोज़ एक भी चीज़ लेके चलेंगे, लाइक आपने पार्ट ए लिया, उसमें जो है एक पार्ट लिया अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, फिर आपने पार्ट बी लिया, अगर आप एक पार्ट भी कवर करते हैं एक दिन में तो आपकी प्रिपरेशन अच्छे से रहेगी। हाफ भी कर सकते हैं आप, तो आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी और आप उसको बाद में रिविज़न भी कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो यूज़फुल रही होगी और किसी और टॉपिक पर चाहिए वीडियो तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने चैनल पर न्यू है और सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए।